सौभाग्य न सब दिन सोता है, देखें आगे क्या होता है। आप समस्त जनता मालिक समर्थकों से वादा है, बहुत जल्द लौटेंगे। ये उक्त बातें पूर्व बाहुबली विधायक मोकामा से Anant Singh ने अपने फेसबुक पोस्ट पर 19 मई को लिखा था, जब उनकी पेरोल खत्म हो गई थी और जेल जा रहे थे। और आज Anant Singh को लेकर के बड़ी खबर सामने आई है। आपको बता दें, मोकामा से पूर्व बाहुबली विधायक को हाई कोर्ट ने बरी कर दिया है। वो आज कल एक दो दिन में जल्द ही जेल से बाहर निकल सकते हैं। आपको बता दें कि स्वतंत्रता दिवस के पहले मोकामा के पूर्व विधायक Anant Singh को हाईकोर्ट ने बड़ी राहत दी है और पटना हाईकोर्ट ने ए के फोर्टी सेवन और आवास से बुलेट प्रूफ जैकेट मिलने के केस में बरी कर दिया है। पूर्व विधायक के खिलाफ अब एक भी केस पेंडिंग नहीं है। वे आज या गुरुवार को जेल से बाहर निकल सकते हैं। राजद के पूर्व विधायक Anant Singh 2016 से जेल में बंद हैं। देखिए, 5 मई को लोकसभा चुनाव के दौरान 15 दिनों के लिए पूर्व बाहुबली विधायक मोकामा से उनको पेरोल मिला था। ये पेरोल 5 साल में पहली बार मिला था 15 दिनों के लिए, पुश्तैनी जमीन जायदाद बंटवारे को लेकर के। और उसके बाद 19 तारीख को उनका 19 मई को पेरोल खत्म हो गया था। उसी दिन उन्होंने जाते जाते फेसबुक पर उनके फेसबुक अकाउंट से पोस्ट किया गया था, सौभाग्य न सब दिन सोता है, देखे आगे क्या होता है। आप समस्त जनता मालिक समर्थकों से वादा है, बहुत जल्द लौटेंगे। ये 19 मई का मोकामा से पूर्व बाहुबली विधायक Anant Singh का फेसबुक पोस्ट है। उनको भरोसा था उस दिन भी कि जल्द ही लौटेंगे। तो देखिए, ऐसे में उनको पेरोल मिला था 15 दिन का और उसी दरमियान वो लोकसभा का चुनाव चल रहा था। लोकसभा के चुनाव में मुंगेर लोकसभा क्षेत्र से ललन सिंह चुनाव लड़ रहे थे जेडीयू के टिकट पर। उनके लिए आ, Anant Singh ने प्रचार प्रसार किया, खूब घूमा और उनको जीत भी दिला दिया। अब जीत चुके हैं ललन सिंह। और अब देखिए, Anant Singh के लिए बड़ी खुशखबरी सामने आई है। मोकामा के पूर्व विधायक बाहुबली Anant Singh को हाईकोर्ट से बड़ी राहत मिली है। ए के सैंतालीस रखने के मामले में और उनके आवास में बुलेट प्रूफ जैकेट मिलने के मामले में हाईकोर्ट ने बरी कर दिया है। वो अब जल्द ही बाहर निकल सकते हैं। तमाम Anant Singh के समर्थकों के लिए और उनके चाहने वालों के लिए बड़ी खुशी है। आपको बता दें कि 19 मई को पेरोल जब खत्म हुआ था उस दिन उन्होंने ये लिखा था। उनको शायद भरोसा रहा होगा कि बाहर वो जल्द ही निकलेंगे। Anant Singh जब महागठबंधन के साथ थे तो बार बार वो लिपि सिंह पर आरोप लगाते रहती थी, लगाते रहते थे कि उन्होंने जानबूझकर ए के सैंतालीस के मामले में फंसाया है। और जब Anant Singh ये बातें कह रहे थे उस समय राजद के साथ थे, लेकिन अब देखिए राजनीतिक जो समीकरण है वो बदल चुका है। राजनीतिक समीकरण, गठबंधन का समीकरण बदल चुका है। हालांकि उनकी पत्नी अभी भी देखिए राजद के विधायक हैं, भले ही वो सत्ता में चली गई हों, बदल दी हों, लेकिन उन्होंने अभी तक आ, उनका जो विधायकी वो राजद की ही विधायक कहलाएंगी। और उस समय महागठबंधन के सरकार में आ, थे, महागठबंधन के आ, पाले में थे Anant Singh, और अब देखिए जदयू के पाले में चले गए हैं। तो एक बड़ी खबर है Anant Singh को लेकर के। Anant Singh को आ, पटना हाईकोर्ट ने बड़ी राहत दी है और अब एक भी केस उनका पेंडिंग नहीं बचा है और जल्द ही Anant Singh अब बाहर निकलने वाले हैं। तो बड़ी खबर Anant Singh को लेकर के है। सही में उन्होंने फेसबुक में जो बातें लिखी थी वो सही हो गया। सौभाग्य ने सब दिन सोता है, देखे आगे क्या होता है। उन्होंने वादा किया था अपने तमाम समर्थकों से। तम, और इससे पहले भी जब वो जेल से पैरोल पर बाहर निकले थे, उन्होंने खुद को निर्दोष बताया था और कहा था वो जल्द ही जेल से बाहर निकलेंगे। तो बड़ी खबर आई है Anant Singh को लेकर के। Anant Singh जल्द ही जेल से बाहर निकलेंगे। मोकामा के पूर्व बाहुबली विधायक 2016 से ही जेल में बंद हैं, उसमें राजद के विधायक थे, लेकिन अब देखिए अब उनकी पत्नी उनके जेल जाने के बाद, सजा याफ्ता होने के बाद उनकी विधायकी चली गई। उनके बदले में राजद के टिकट पर उनकी पत्नी नीलम देवी ने चुनाव लड़ा, चुनाव में वो जीत भी गई और अब नीलम देवी राजद के पाले से बदल करके सत्ता पक्ष के पाले में यानी जदयू के पाले में चली गई है। लेकिन मौजूदा विधायक उनकी पत्नी जो है राजद कोटे के ही है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। बहुत बहुत शुक्रिया।